103 killed in twin blast at memorial event in Iran. दोस्तों आज से चार साल पहले ना ईरान के एक जनरल थे, जनरल कासिम सुलेमानी, इनको यहाँ पर यूएसए के द्वारा ड्रोन अटैक्स की मदद से इनको यहाँ पे मार दिया गया था। अब चार साल के बाद इनकी जो हर साल डेथ एनिवर्सरी होती है उस दिन बहुत सारे लोग इकट्ठा हुए थे ईरान के अंदर ही। यहाँ पर आप देख पाओगे ईरान की लोकेशन। अब ये ईरान की लोकेशन तो हमें पता है सर, एक साइड कैस्पियन सी हमें देखने को मिल जाता है एंड नीचे की साइड अगर हम बात करें तो हमें पर्शियन गल्फ देखने को मिलता है एंड बाकी जो बॉर्डरिंग कंट्रीज है वो सब हमने हम जानते हैं। अब ईरान के अंदर एक जगह आपको देखने को मिलेगी करमान के नाम से। अब यहाँ पर मेमोरियल इवेंट था, यहाँ पे हो रहा था, वहां पर हमें दो मेजर ब्लास्ट देखने को मिलते हैं एंड इन दो ब्लास्ट के अंदर सौ से भी ज्यादा लोगों की मृत्यु हमें यहाँ पे देखने को मिल जाती है। ईरान के द्वारा बहुत ज्यादा इसको क्रिटिसाइज किया गया है और उन्होंने इसको एक टेररिस्ट अटैक बताया है। अभी तक देखो सब लोग इसको कंडेम कर रहे हैं इस अटैक को। आने वाले समय में हमें पता लगेगा कि दरअसल में ये अटैक किसके द्वारा करवाया गया, पर ईरान के द्वारा बोला गया है कि जिसने भी ये करवाया है उसके अगेंस्ट एक बहुत ही हार्श रिस्पॉन्स दिया जाएगा। तो हमारे एग्जाम पर्सपेक्टिव से हमें डेफिनेटली ईरान की लोकेशन एंड साथ ही साथ ये जो पर्टिकुलर लोकेशन है जहां पर अटैक हुआ है, ये चीज़ें पता होनी चाहिए कि आखिर ये लाई कहाँ करती हैं। इस वजह से मैंने यहाँ पे आपके लिए मैप्स लगा दिए हैं ताकि आप इनको भी अच्छे से स्टडी कर पाओ। दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की डिस्कशन। डेट है आज की चार जनवरी 2024 एंड आप सभी का स्वागत है आज के प्रीलिम बूस्टर न्यूज़ डिस्कशन के अंदर। कल दोस्तों तीन जनवरी थी एंड तीन जनवरी को हम लोग सेलिब्रेट करते हैं सावित्रीबाई फूले जयंती। अब देखो अगर आप पिछले सालों के मेंस के पेपर देख रहे हो ना, तो आपने एक बात रियलाइज करी होगी कि आई थिंक मेंस का 2020 या 2021 का पेपर था, वहां पर सावित्रीबाई फूले जी का क्या कंट्रीब्यूशन है ये एथिक्स के पेपर में डायरेक्टली पूछा गया। सिमिलरली पिछले दिनों के अंदर हमने गुरु नानक देव जी के बारे में पढ़ा था, उनके ऊपर क्वेश्चन आया है। तो बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो प्रीलिम बूस्टर के अंदर हम डिस्कस जरूर करते हैं, पर हमारे मेंस के पर्सपेक्टिव से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, जिनसे एक ये भी है। अगर हम बात करें सावित्रीबाई फुले जी की, तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सोशल रिफॉर्मर, पोइट और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वॉइस थी। देखो अगर हम बात करते हैं ना नाइनटीन सेंचुरी की, तो नाइनटीन सेंचुरी के अंदर ज़्यादातर जो आपको सोशल रिफॉर्मर्स देखने को मिलते हैं वो ज़्यादातर आपको पुरुष देखने को मिलते हैं। महिलाएं बहुत कम थी नाइनटीन सेंचुरी के अंदर जिन्होंने एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया। तो सावित्रीबाई फुले जी का रोल अपने आप में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि उन्होंने उस समय के अंदर लड़कियों के लिए काम किया जब लड़कियों के लिए शायद बहुत कम आवाज़ें उठ रही थी। इसी वजह से ना सावित्रीबाई फुले जी को इंडिया की पहली वुमेन टीचर के नाम से भी जाना जाता है, इंडियाज फर्स्ट वुमेन टीचर। तो इनका बर्थ हुआ था तीन जनवरी अठारह सौ इकतीस को महाराष्ट्र के नायगांव विलेज के अंदर। नौ साल की उम्र में ही इनकी शादी करवा दी गई थी ज्योतिबा बा फूले जी के साथ। अपने आप में देखो उस टाइम के ऊपर ऐसा ही होता था, बहुत कम समय के ऊपर, कम टाइम जब होता था, कम उम्र में ही लड़कियों की शादी करवा दी जाती थी।
फिर कहीं ना कहीं उनको बहुत सारे इश्यूज फेस करने पड़ते थे। कई बार उनके हस्बैंड की डेथ हो जाती थी, फिर उनको दोबारा से शादी करने का मौका नहीं दिया जाता था, ठीक है ना, सारा ज़िंदगी भर एक विधवा की तरह रहना पड़ता था। जो विडोज होते थे उनको कोई भी राइट्स वगैरह नहीं होते थे। तो इन सभी चीज़ों के अगेंस्ट उन्होंने आवाज़ उठाई, उनकी एजुकेशन के लिए आवाज़ उठाई कि लड़कियों के लिए प्रॉपर स्कूल्स होने चाहिए। तो इस तरह से आप नोटिस कर पाओगे कि 1848 के अंदर उन्होंने पुणे के अंदर लड़कियों के लिए पहला यहाँ पे स्कूल खोला। इसके अलावा अपने हस्बैंड यानी कि ज्योतिबा फुले जी के सपोर्ट के साथ इन्होंने नेटिव फीमेल स्कूल पुणे और society for promoting the education of Mahars Mangs और बाकी जो कास्ट थी जिनको बोलते हैं ना लोअर कास्ट, ठीक है ना, उनके लिए यहाँ पे इन्होंने बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पे काम किया। 1897 के अंदर इनकी डेथ हो जाती है प्लेग से लड़ते लड़ते। इसके साथ ही यहाँ पर देखो बार्बर्स यानी कि जो नाई की स्ट्राइक होती है उसके अंदर भी इन्होंने ऑर्गेनाइज किया उसको मुंबई और पुणे के अंदर। क्यों? ताकि इंश्योर कर पाए कि स्ट्राइक के माध्यम से वो दिखा पाए कि इवन जो बार्बर है ना वो भी इसके अगेंस्ट है कि जो विधवा होती हैं, विधवा लड़कियां होती हैं, उनका सर बिल्कुल उनका सर शेप ऑफ किया जाए, इसके अगेंस्ट प्रैक्टिस के इन्होंने यहाँ पे एक स्ट्राइक भी यहाँ पे ऑर्गेनाइज कराई। उसके अलावा यूपीएससी ऑलरेडी पूछ चुकी है सत्यशोधक समाज के बारे में। तो सत्यशोधक समाज जो था वो सावित्रीबाई फुले एंड साथ साथ ज्योतिबा फुले दोनों ने मिलकर यहाँ पे एक सोशल रिफॉर्म ऑर्गेनाइजेशन के रूप में उसको एस्टेब्लिश किया था। साथ ही साथ वो महिलाएं जो डेस्टिट्यूट है, डेस्टिट्यूट मतलब बेसहारा जो महिलाएं होती हैं उनके लिए शेल्टर यहाँ पे एस्टेब्लिश किया गया। अनटचेबिलिटी के अगेंस्ट इन्होंने अपना मेजर रोल प्ले किया। एंड साथ ही साथ 1863 के अंदर बाल हत्या प्रतिबंधक गृह, गृह मतलब होता है एक होम, एक घर की तरह होता है, ठीक है। तो वहां पर प्रेग्नेंट जो महिलाएं हैं, ठीक है, रेप विक्टिम्स हैं, या फिर ऐसा एक घर बनाया गया जहां पर इन्फेंटिसाइड को प्रोहिबिट किया जाए। तो अपने आप में एक बहुत इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव ये इनके द्वारा स्टार्ट किया गया। इनके अगर हम लिटरेरी कंट्रीब्यूशंस की बात करें ना, तो एक इनकी बहुत इंपॉर्टेंट पोइम्स की कोलैबोरेशन है, पोइम की एक कलेक्शन है जिसका नाम है गो गेट एजुकेशन। उसके अलावा काव्या फूले एंड साथ ही साथ बावन काशी सुबोध रत्नाकर, ये इनकी कुछ इंपॉर्टेंट लिटरेरी कॉन्ट्रीब्यूशन है, तो ये सब भी हमें पता होनी चाहिए। इनके कुछ स्टूडेंट्स भी थे जिनमें एक नाम था मुक्ता साल्वे जी का, जो बाद में जाकर एक बहुत ही बड़ी दलित के लिए, दलित फेमिनिज्म का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चेहरा बनती है। इसके साथ ही साथ महिला सेवा मंडल को भी इन्होंने यहाँ पे स्टार्ट किया ताकि महिलाओं को एजुकेट किया जा पाए against various custom such as जो दाज दहेज की प्रथा होती है उसके अगेंस्ट इनके को बताया जा पाए। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्ट्रीब्यूशन था सावित्रीबाई फुले जी का। आई होप ये चीज़ें आप समझ गए होंगे। दोस्तों हम जनवरी में पहुंच चुके हैं एंड कहीं ना कहीं हमारा जो प्रीलिम्स है वो बहुत नज़दीक आता जा रहा है। ऐसे टाइम के ऊपर हमें ज़रूरत है कि हमारी जो प्रीलिम्स की प्रैक्टिस है ना वो और भी बेहतर होती रहे, और इसी वजह से हमारी टीम की तरफ से एक बहुत इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव स्टार्ट किया गया है, जिसके अंदर आप डेली बेसिस के ऊपर टोटल 40 जीएस के क्वेश्चंस प्रैक्टिस करोगे, फॉलोड बाय 20 सी सेट के क्वेश्चन। इन क्वेश्चंस के माध्यम से आप ये इंश्योर कर पाओगे कि कहीं ना कहीं आपकी प्रैक्टिस अच्छे से होती रहे। इस वजह से और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे फॉर एग्जांपल आप जब तैयारी करोगे तो आपको डेली बेसिस के ऊपर ऑल इंडिया रैंक आपका पता लगता रहेगा, उस हिसाब से आपको पता लगे, लगता रहेगा कितना आप बेहतर कर रहे हो, क्या चेंजेस करने हैं एंड किस तरह से आप और इम्प्रूव कर सकते हो। सी सेट मॉड्यूल आपको मिल जाएगा। एंड अगर आप प्रीलिम्स क्लियर करते हो तो आपको यहाँ पर हमारा जो मेंस गाइडेंस प्रोग्राम है सृजन, उसका बिल्कुल आपको फ्री एक्सेस आपको देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा उड़ान की जो हार्ड कॉपी है वो भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगी। तो डेफिनेटली इस कोर्स के अंदर आप एनरोल कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर मैंने इसका लिंक डाल दिया है, वहाँ पे जाइए, इस कोर्स को आप चेक कर सकते हो। एंड डेफिनेटली ये कोर्स आपको बहुत हेल्प करने वाला है अपने प्रीलिम्स की प्रिपरेशन को और भी बेहतर बनाने के अंदर। आगे चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ, दैट इज स्नो लेपर्ड। देखो जो किर्गिस्तान के प्रेसिडेंट है ना, उन्होंने यहाँ पर बोला है कि स्नो लेपर्ड को नेशनल सिंबल ऑफ किर्गिस्तान यहाँ पे बनाया जाएगा। अब इसका साइंटिफिक नेम आप यहाँ पे देख पाओगे। इसका अपने आप में ना स्नो लेपर्ड बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। रीजन बीइंग कि जब हम बात करते हैं प्रेडेटर की, फूड वेब की जब हम बात करते हैं ना, उनमें टॉप प्रेडेटर की तरह यही देखने को मिलता है। इस वजह से वहां पर पूरा का पूरा इकोसिस्टम कैसा है, माउंटेन्स का हेल्थ कैसी है। हेल्थ मतलब कि देखो अगर आपको लेट से स्नो लेपर्ड नहीं देखने को मिलते, इसका मतलब ना पूरा का पूरा इकोसिस्टम कोलैप्स कर चुका है। समझ पाए इस बात को? तो अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट एक इंडिकेटर स्पीशीज बन जाती है जो बताती है कि वो इकोसिस्टम की हालत कैसी है। अगर हम बात करें इनकी हैबिटेट की, तो आप देख पाओगे कि जो सेंट्रल एशिया की माउंटेन्स हैं और इंडियन सब कॉन्टिनेंट, वहां पर आपको देखने को मिल जाएगा। दरअसल में ना स्नो लेपर्ड आपको टोटल 12 देशों के अंदर मेजर देखने को मिलता है, जिसके अंदर आपका इंडिया तो है ही है, उसके अलावा जैसे Pakistan, Nepal, Afghanistan, Bhutan, China, Russia, Tajikistan, Uzbekistan, ठीक है, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान और मंगोलिया, बेसिकली सेंट्रल एशिया की कुछ कंट्रीज हो गया और इंडियन सब कॉन्टिनेंट, ये सारी कंट्रीज के अंदर हमें यहाँ पे देखने को मिल जाता है। इंडिया की अगर हम बात करें ना, तो आपको देखो हेमिस नेशनल पार्क के बारे में डेफिनेटली पता होना चाहिए। ये लद्दाख के अंदर हमें नेशनल पार्क देखने को मिलता है। यहाँ पर स्नो लेपर्ड की पॉपुलेशन बहुत ज्यादा है, इसी वजह से इस पर्टिकुलर नेशनल पार्क को snow cap, snow leopard capital of the world भी बोला जाता है। बाकी देखो, क्योंकि मैंने देखो बताया कहाँ पे मिलेगा ये आपको, माउंटेन्स के ऊपर। माउंटेन्स के ऊपर मिलेगा तो कहाँ पर है इंडिया के अंदर? सिर्फ वेस्टर्न और ईस्टर्न हिमालयस, ठीक है ना। वेस्टर्न हिमालयस के अंदर आप देख पाओगे जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, लद्दाख भी, ठीक है, लद्दाख। उसी तरह से ईस्टर्न हिमालय की बात करें तो उत्तराखंड, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश। हालांकि उत्तराखंड तो सेंटर में ही आ गया, बट अदरवाइज सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश ईस्टर्न हिमालय वाली साइड हमें यहाँ पे देखने को मिल जाता है। गर्मियों में क्या होता है कि गर्मी जब ज्यादा पड़ती है तो ये थोड़ा ज्यादा हाइट पे मिलते हैं, क्योंकि वहां पर प्रॉपर स्नो वगैरह होती है ना, तो गर्मियों के टाइम के ऊपर इनकी जो हाइट जिसमें मिलेंगे तो साढ़े पाँच हजार मीटर के आसपास देखने को मिलती है। सर्दियों के टाइम पर थोड़ा नीचे हाइट पे मिल जाते हैं, जैसे 1800 मीटर की हाइट के आसपास। बाकी अगर आप बात करेंगे आईयूसीएन स्टेटस की, तो वो इनका वल्नरेबल देखने को मिलता है। साइट्स के अंदर अपेंडिक्स 1 के अंदर आपको देखने को मिल जाएंगे और सीएमएस के ऊपर भी ये लिस्टेड है।
एक इंपॉर्टेंट चीज आपको और ध्यान रखनी है ना कि अगर हम बात करें हमारी सरकार यानी कि हमारी ministry of environment forest and climate change का एक प्रोग्राम है, उनके द्वारा ना एक लिस्ट बनाई गई है। किसकी list? List of critically endangered species की। ध्यान से समझना इस मुद्दे को, मैं ये नहीं कह रहा कि स्नो लेपर्ड का आईयूसीएन स्टेटस क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, नहीं, स्नो लेपर्ड का आईयूसीएन स्टेटस क्या है, वो वल्नरेबल ही है। पर हमारी सरकार है ना प्रोटेक्शन के लिए जो स्पीशीज उनकी हालत थोड़ी खराब है, मतलब उनको प्रोटेक्ट करने की बहुत ज्यादा जरूरत है, ऐसा करने के लिए हमने एक लिस्ट बनाई है जिसका नाम है list of critically endangered species. उस लिस्ट में स्नो लेपर्ड का भी नाम है। ये बिल्कुल भी नहीं भूलना कि आईयूसीएन स्टेटस वल्नरेबल ही है, इट्स जस्ट कि हमारी लिस्ट का ये नाम है, ठीक है ना। इसका कंफ्यूज मत हो जाना कि सर यहाँ पे क्रिटिकली एंडेंजर्ड लिखा है तो आईयूसीएन स्टेटस क्रिटिकली एंडेंजर्ड होगा, नहीं, बिल्कुल भी नहीं, आईयूसीएन स्टेटस का वल्नरेबल ही है। उसके अलावा हमारे पास प्रोजेक्ट स्नो लेपर्ड है जिसको 2009 के अंदर हमने लॉन्च किया था ताकि कंजर्व किया जा पाए स्नो लेपर्ड को। इसके साथ ही सिक्योर हिमालयाज के नाम से ग्लोबल एनवायरनमेंट फैसिलिटी जो है जीईएफ और यूएनडीपी, इनके द्वारा इस प्रोजेक्ट को फंड किया जाता है ताकि कहीं ना कहीं ना हम ये सारी चीज़ों को कंजर्व कर पाए हिमालयाज को, एंड उसके साथ ही साथ स्नो लेपर्ड को भी हम यहाँ पे कंजर्व कर पाए। GSLEP global snow leopard and ecosystem protection programme, ये भी इसके साथ ही एक अलग प्रोजेक्ट हो जाता है। इसके अलावा आप अगर आप नोटिस करोगे तो हम ना इसको एक नाम से जानते हैं, that is ghost of the mountains. ऐसा क्यों? क्योंकि हमें बहुत कम दिखता है, ह्यूमंस को तो बहुत कम दिखता है ना, तो इस वजह से इसको घोस्ट ऑफ द माउंटेन्स के नाम से भी जाना जाता है। साथ में ही हमारी जो ministry of environment forest and climate change है उसके द्वारा snow leopard population assessment in India ये पर्टिकुलर प्रोजेक्ट को अंडरटेक किया जा रहा है। थोड़ा सा GSLEP के बारे में आपको बता देता हूँ। 2013 के अंदर दरअसल में इसका क्रिएशन हुआ था अंडर द बिश्केक डिक्लेरेशन, और इसकी ये जो 12 कंट्रीज की बात थी वो 12 कंट्रीज ही इसके साथ एसोसिएटेड है। अभी किसने किया है कि अपना वो यहाँ पर अपने नेशन का क्या बनाने जा रहे हैं, अपने नेशन का नेशनल सिंबल, तो वो है किर्गिस्तान। किर्गिस्तान आप जानते होंगे कि एक लैंड लॉक्ड कंट्री है जो कि आपको सेंट्रल एशिया के अंदर देखने को मिल जाती है। नेक्स्ट टॉपिक की तरफ आगे बढ़ते हैं, that is development initiative in Lakshadweep. देखो लक्षद्वीप की जब हम बात करते हैं ना, पहले तो इसकी लोकेशन देखो। जब हम बात करते हैं, ये रहा आपका केरला, तो केरला से ना लगभग डेढ़ सौ दो सौ किलोमीटर की दूरी के ऊपर ही आपको इस ईस्टर्न सॉरी वेस्टर्न साइड के ऊपर आपको यहाँ पर लक्षद्वीप देखने को मिल जाएगा। लक्षद्वीप देखो अपने आप में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाते हैं। हालांकि यहाँ पर लक्षद्वीप के अंदर अगर आप नोटिस करोगे ना तो टोटल लगभग 36 आइलैंड्स देखने को मिलते हैं, पर ज़्यादातर आइलैंड्स में लोग रहते ही नहीं। सिर्फ 10 आइलैंड्स हैं 36 के अंदर जो कि इनहेबिटेड है लोगों के द्वारा, बाकी इनहेबिटेड है ही नहीं। इसको लक्षद्वीप को 1956 के अंदर यूनियन टेरिटरी एक डिक्लेयर कर दिया गया था। इसकी कैपिटल आपको कावारती यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। ज्यादातर जो पॉपुलेशन है ना लक्षद्वीप की, वो आपको मुस्लिम पॉपुलेशन देखने को मिलती है।
और एक्चुअल में देखो कोस्टल रीजन है डेफिनेटली, तो उस वजह से यहाँ पर जो ज़्यादातर लोग हैं वो फिशिंग के अंदर अपना काम करते हैं, ठीक है। मेन ऑक्यूपेशन क्या है, फिशिंग। बाकी अगर आप बात करें इनके एनवायरनमेंट की, तो आपको यहाँ पर एंडेंजर्ड मरीन टर्टल्स देखने को मिल जाएंगे और साथ ही साथ ग्रीन टर्टल्स और हॉक्सबिल टर्टल्स भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। तो ये तो बात हुई लक्षद्वीप की। अब हमें आना है बात किसके ऊपर कि क्या डेवलपमेंट इनिशिएटिव क्या हुए हैं। देखो प्रधानमंत्री जी ने क्या बात करी है, उन्होंने यहाँ पे इनॉग्रेट किया है Kochi Lakshadweep island submarine optical fibre connection इस प्रोजेक्ट को। देखो आज से ना कई साल पहले चाहे आप अंडमान निकोबार जाते या लक्षद्वीप जाते, तो वहां पर ना इंटरनेट की स्पीड बड़ी स्लो है। अंडमान निकोबार में अब ये सिचुएशन थोड़ी सही हो गई है, पर लक्षद्वीप के अंदर तो अभी भी ये सिचुएशन है कि वहां पे इंटरनेट काफी स्लो आता है। तो अभी इस प्रोजेक्ट के माध्यम से क्या होगा, जो करंट इंटरनेट स्पीड है उसको लगभग 100 गुना से भी ज्यादा इंक्रीज कर दिया जाएगा। अभी जो स्पीड आती है वहां पर वो 1.7 Gbps है, इसको 200 Gbps यहाँ पे कर दिया जाएगा इस प्रोजेक्ट के माध्यम से। तो 1000 करोड़ से भी ज्यादा का फाइनेंशियल वो लगेगा, जिसको फंड किया जा रहा है बाय यूएसओएफ, यानी कि यूनिवर्सल सर्विस ऑब्लिगेशन फंड। इसकी मदद से क्या होगा, जो भी बेसिक टेलीकम्युनिकेशन सर्विसेज है ना, वो वहां के लोगों को at an affordable price provide करी जाएंगी। ये इस फंड का यहाँ पे इनिशिएटिव का वर्क होता है, ठीक है ना। और बीएसएनएल जो है ना, भारतीय संचार निगम निगम लिमिटेड, वो यहाँ पर उसको नॉमिनेट किया गया है as the project execution agency. तो ये कोई पहला डेवलपमेंट इनिशिएटिव नहीं है लक्षद्वीप के अंदर, और भी बहुत सारी चीज़ें हमें देखने को मिली हैं। जैसे वहाँ के लोगों को पीने का पानी कैसे मिल पाए, उसके लिए यहाँ पर एक low temperature thermal desalination plant हम लगा रहे हैं कदमात के अंदर, ठीक है। उसके अलावा अगर आप नोटिस कर पाओगे तो सारे जितने भी घर हैं आपके अगत्ती और मिनिकॉय आइलैंड्स के ऊपर, उनको फंक्शनल हाउस होल्ड टैप कनेक्शंस जैसे दिया जा रहा है, जैसे इंडिया बाकी पार्ट्स में भी तो चल रहा है ना, हर घर जल, नल से जल, उस तरह से ये भी यहाँ पे हमें देखने को मिल जाएगा। सोलर पावर प्लांट कावरती के ऊपर, ठीक है ना, जो कि उसकी कैपिटल भी है। इसके अलावा प्राइमरी हेल्थ केयर फैसिलिटी यहाँ पर कालपेनी के अंदर स्टार्ट करी गई है, वहाँ पर आंगनबाड़ी सेंटर्स का क्रिएशन किया गया है। आइस प्लांट लगाया गया है अगत्ती के ऊपर ताकि वहाँ पर सी फूड की प्रोसेसिंग हो पाए, टूना फिश का एक्सपोर्ट हो पाए। तो अपने आप में आप नोटिस कर पाओगे बहुत सारे डेवलपमेंट इनिशिएटिव्स हमें यहाँ पे लक्षद्वीप के अंदर देखने को मिल जाएंगे। अगले टॉपिक की तरफ आगे बढ़ते हैं, that is square kilometre array observatory SKAO। ये क्या मुद्दा है SKAO का? देखो दरअसल में ना अगर हम बात करते हैं दुनिया की, तो हम यहाँ पर ना क्या कोशिश कर रहे हैं, हम यहाँ पर लार्जेस्ट रेडियो टेलीस्कोप बना रहे हैं, ठीक है। अब आप लोग सोचोगे सर इस लार्जेस्ट टेलीस्कोप रेडियो टेलीस्कोप से मदद क्या होगा? इस टेलीस्कोप की मदद से ना हम क्या करेंगे, मतलब it is a collection of various telescope, जिसकी मदद से हम क्या करेंगे, हम दुनिया भर की जो गैलेक्सीज हैं उनको देख पाएंगे, जो भी यूनिवर्स है उसको देख पाएंगे, उसको ऑब्जर्व कर पाएंगे। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं बात करता हूँ मिल्की वे की, तो उसको बेटर ढंग से आप समझ पाओगे। इसके अलावा मैग्नेटिज्म को स्टडी करना, ये सारी चीज़ें इन पर्टिकुलर टेलीस्कोप्स के माध्यम से हो पाएंगी। तो उसी का नाम है स्क्वायर किलोमीटर एरे ऑब्जर्वेटरी। अब होगा क्या, देखो इसके अंतर्गत हम ना दरअसल में थोड़ा सदर्न हेमिस्फीयर का ज़्यादा इंपॉर्टेंस है इसके अंदर। वो क्यों? देखो जब हम बात करते हैं ना, जैसे मान लो अपना मिल्की वे को देखना हो, तो मिल्की वे को देखने के लिए ना सदर्न हेमिस्फीयर से व्यू थोड़ा ज़्यादा अच्छा आता है। इसी वजह से जो अभी के लिए ऑब्जर्वेट जो एंटीनास वगैरह हैं वो अभी कहाँ पे लगाए हैं, सदर्न हेमिस्फीयर के अंदर, आपके ऑस्ट्रेलिया एंड साउथ अफ्रीका के अंदर। तो इस तरह से बहुत सारी कंट्रीज का एक कलेक्शन है, लगभग 16 कंट्रीज हमें यहाँ पे देखने को मिल जाती हैं इसके अंदर, जिसका इंडिया भी एक पार्ट है। ठीक है, तो इसकी मदद से क्या होगा, डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज पार्टिसिपेट करेंगी ताकि वर्ल्ड की लार्जेस्ट रेडियो टेलीस्कोप हमारे पास हो। वहां पर इंडिया के भी डेफिनेटली साइंटिस्ट अब यहाँ पे इन्वॉल्व हो रहे हैं। हेडक्वार्टर्स हालांकि इसके आपको यूनाइटेड किंगडम के अंदर देखने को मिल जाएंगे। तो इंडिया की तरफ से भी रोल है, आप देख पाओगे NCRA national centre for radio astrophysics का और Aryabhatta institute of observational sciences का। इसका काम वही है, हम चीज़ें समझ पाए, हमारे साइंटिस्ट, हमारे ह्यूमन काइंड ये समझ पाए कि भैया यूनिवर्स का स्टार्टिंग कैसे हुआ, मिल्की वे को समझ पाए, लाइफ साइकिल क्या होती है गैलेक्सी की, ग्रेविटेशनल वेव्स को अच्छे से समझ पाए। तो सारे इस तरह के जो कहीं ना कहीं कुछ क्वेश्चन मार्क्स हैं यूनिवर्स के ओरिजिनेशन के रिगार्डिंग, वो सारे क्वेश्चन मार्क्स को ये सॉल्व कर पाएगा। डार्क मैटर, डार्क एनर्जी का क्या रोल है, ये सारी चीज़ें भी हम यहाँ पे समझ पाएंगे। तो इंडिया का भी डेफिनेटली इसमें रोल रहेगा as the creation of telescope manager component, जिसको नाम दिया गया है न्यूरल नेटवर्क। तो ये यहाँ पे इंडिया का काम यहाँ पे रहेगा। तो हमारी तरफ से जैसे मैंने आपको बताया था ना, जो आपका NCRA है, ठीक है, national centre for radio astrophysics, वो यहाँ पर दरअसल में TIFR, Tata institute of fundamental research का ही एक पार्ट है, जो कि यहाँ पे अलग-अलग तरह से different largest network of telescopes वगैरह को ऑपरेट कर रहा है, जैसे giant metre wave radio telescope near Pune. तो ये कुछ पॉइंटर्स थे यहाँ पे आपको पता होने चाहिए। तो डेफिनेटली बहुत सारे इंटरनेशनल कोलैबोरेशन हमें यहाँ पे देखने को मिल जाती है इसके अंदर भी। नेक्स्ट टॉपिक की तरफ आगे चलते हैं, that is one nation one pass के बारे में थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं। अब ये क्या चीज़ है, देखो जब हम बात करते हैं ना, जैसे आपने लकड़ी की बात सुनी होगी जिसको हम टिम्बर बोलते हैं, आपने बैम्बू की बात सुनी होगी, या फिर और भी जो फॉरेस्ट प्रोड्यूस होता है। कई बार पता क्या दिक्कत आती है, मान लो इन सभी चीज़ों को आपने ट्रांसपोर्ट करना है, ठीक है, एक जगह से दूसरी जगह भेजना है, तो उसमें ना बहुत सारा टाइम लग जाता है परमिट लेने के अंदर। बहुत जगह के ऊपर, अलग-अलग जगह के ऊपर फॉरेस्ट चेक पोस्ट होती हैं, वो चेक पोस्ट के ऊपर काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाता है। अब टाइम लगेगा तो कहीं ना कहीं कॉस्ट लगेगी, कॉस्ट लगेगी तो कहीं ना कहीं हर चीज़ में इश्यूज क्रिएट हो जाते हैं, है ना। हम जो बात करते हैं ईज ऑफ डूइंग बिजनेस की, वो ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के ये सारी चीज़ें अगेंस्ट जाती हैं। अब वन नेशन वन पास की मदद से पता क्या होगा, वन नेशन वन पास की मदद से अब आप सीमलेस ट्रांजिशन कर पाओगे। ये जो सारे इश्यूज देखने को मिलते थे ना, ये सारे इश्यूज कहीं ना कहीं रुक जाएंगे। पहले अभी क्या हो रहा है, अभी हो रहा है कि हर स्टेट अपना कहीं ना कहीं अपना खुद का अलग से एक सेपरेट ट्रांजिशन पास दे रही है। अब वन नेशन वन पास की मदद से एक सिंगल पास हो जाएगा, वहां से आप आराम से कहीं ना कहीं आराम से जैसे भी आपको ट्रांजिशन करना है, टिम्बर का, बैम्बू का, बाकी प्रोडक्ट्स का, बड़े आराम से आप यहाँ पे कर पाओगे। तो हमारे जो union minister of for environment forest and climate change है, उन्होंने यहाँ पे इसको लॉन्च किया गया है ताकि ये सारी चीज़ें हम आसानी से फैसिलिटेट करवा पाएँ। ठीक है, अच्छे से सीमलेस ट्रांजिशन होगा इन चीज़ों का, ऑनलाइन मोड के अंदर ये सारी चीज़ें हमें देखने को मिल जाएंगी, तो कहीं ना कहीं ईज ऑफ डूइंग बिजनेस भी यहाँ पे हमसे प्रमोट होता हुआ हमें देखने को मिल जाएगा। ठीक है ना, तो एक तरह से आप देख, देख पाओगे कि नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट एनओसी आपको लेना है तो आराम से आप ऑनलाइन उसको ले पाओगे, एप्लीकेशन आप वहाँ पे जनरेट कर पाओगे। तो जो भी आपको प्रोसेस करना है इन चीज़ों के रिगार्डिंग वो डेफिनेटली यहाँ पे आप कर पाओगे। क्यूआर कोड, अ, बे-, अ, ट्रांजिट परमिट यहाँ पे जनरेट किए जाएंगे, जिसकी मदद से आपका परमिट का कितनी वैलिडिटी है वो आराम से आप देख पाओगे। ई पेमेंट भी वहाँ पे आराम से हो जाएगा। तो कुछ भी मतलब लाइनें वाइनें नहीं लगेंगी अब हर जगह के ऊपर, वो सारी चीज़ों से कहीं ना कहीं छुटकारा होगा और ईज ऑफ डूइंग बिजनेस हम यहाँ पे कर पाएंगे। प्रेजेंट सिस्टम यही था कि हर स्टेट का अपना अपना खुद का ट्रांजिट पास था, अब उसको हटाकर क्या कर दिया गया है, अब नेशनल ट्रांजिट पास सिस्टम या फिर वन नेशन वन पास यहाँ पे कर दिया गया है। तो परमिट प्रोसेस आसान हो गया है, हमारा पैन इंडिया ट्रांजिट फैसिलिटेशन होगा। क्रॉस बॉर्डर मोबिलिटी, एक स्टेट से दूसरी जगह जा रहे हो कोई दिक्कत नहीं आएगी, आपको चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है। प्रोड्यूसर्स के लिए आसानी होगी, ट्रांसपोर्टर्स के लिए आसानी होगी, परमिट्स में जो टाइम जाता था वो नहीं जाएगा, फॉरेस्ट चेक पोस्ट के ऊपर यहाँ पे टाइम जाता था वो नहीं जाएगा, तो टाइम एंड कॉस्ट आपका बचेगा एंड डेफिनेटली हमारा ओवरऑल जो इकोसिस्टम है वो यहाँ पर बेहतर हो पाएगा। दरअसल में ना मैंने कल ही आपको इसके रिगार्डिंग क्वेश्चन पूछा था, तो ये जो क्वेश्चन था एनटीपीएस के रिगार्डिंग, आप देख पाओगे कि चाहे आप पहली स्टेटमेंट की बात करो जो बात कर रहा है सीमलेस ट्रांजिट की, बिल्कुल ठीक बात है। उसी तरह से यहाँ पर जो भी सारी चीज़ें थी यहाँ पे सेकंड स्टेटमेंट भी वही बात करी है कि सारे ट्रा-, जो परमिट्स हैं जो इसके अंतर्गत जनरेट होंगे वो डेफिनेटली आराम से उसकी वैलिडिटी उसकी हम चेक कर पाएंगे। एंड तीसरी बात जो यहाँ पे बात करी जा रही है कि कुछ स्पीशीज जो एग्जेम्प्टेड हैं जिनके ऊपर नहीं एप्लीकेबल होगा, वहां पर आप खुद अपने आप से एनओसी यहाँ पे सेल्फ जनरेट यहाँ पे कर सकते हो। जो रेगुलेटेड है वहां पर ट्रांजिट परमिट्स वहां पे इशू किए जाएंगे, तो ये बात भी करेक्ट हो जाएगी। तो दरअसल में all three statements are correct here. तो आज की डिस्कशन के बेसिस के ऊपर जो आपका होमवर्क रहेगा वो रहेंगे ये चार ट्रू एंड फॉल्स, जिनका नीचे मुझे कमेंट्स में आप आंसर बताओगे कि आपके हिसाब से इनमें से कौन सा ठीक है कौन सा गलत है। कल जो होमवर्क दिया था उसको डिस्कस कर लेते हैं। अगर हम बात करते हैं ब्रिक्स की, तो ये कह रहा है कि पहला जो समिट हुआ था ब्रिक्स का 2009 रशिया के अंदर हुआ था, ये बात अपने यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट है। दूसरी बात करें फाइनेंस कमीशन की, तो ये कह रहा है रिकमेंडेशंस बाइंडिंग है, नहीं बिल्कुल भी नहीं, हमने कल डिस्कस किया था, they are non binding on government, तो सेकंड स्टेटमेंट आपकी फॉल्स हो जाएगी। थर्ड स्टेटमेंट की बात करें शाशा कमेटी की, तो ये डिजिटल पेमेंट नहीं, ये यहाँ पे ट्राइबल्स के वेलफेयर के लिए बनाई गई थी, तो थर्ड स्टेटमेंट भी आपकी गलत हो जाएगी।
आज का होमवर्क क्या रहेगा? आज का होमवर्क रहेगा पहला तो ये हमने अभी डिस्कस किया, बस ये चेक करना है कि कितना आपको याद है, तो नीचे कमेंट्स में आप मुझे आंसर बताओगे। दूसरा आपका होमवर्क रहेगा विद रिगार्ड्स टू बेनामी ट्रांजैक्शंस के बारे में, कोशिश कीजिएगा इसको आंसर करने की। इकोनॉमी में हम पढ़ते भी हैं, ज़्यादा मुश्किल होगा नहीं, बट फिर भी ठीक है, डेफिनेटली आप ट्राई कीजिएगा। कल आपको मैंने एक और होमवर्क दिया था एक्सपोसैट बाय इसरो के बारे में, है ना। ये चीज़ देखो, पिछले दिनों के अंदर सुमित सर ने भी काफ़ी डिटेल में डिस्कस करी एडिटोरियल डिस्कशन के अंदर, उससे पहले प्रीलिम बूस्टर में मैं भी आपके साथ डिस्कस कर ही चुका हूँ। तो पहला जो स्टेटमेंट कह रहा है कि जो मिशन है इंडिया का पहला डेडिकेटेड साइंटिफिक एंडेवर है, ताकि हम एक्सरे, कॉस्मिक एक्सरेज जो अलग अलग सेलेस्टियल सोर्सेज, चाहे आप ब्लैक होल की बात कर लो, ठीक है, न्यूट्रॉन स्टार्स की बात कर लो, वहां से जो एक्सरेज हैं वो एक ही पर्टिकुलर डायरेक्शन में क्यों आती है, इन सभी चीज़ों को स्टडी करने का पहला डेडिकेटेड मिशन है। ये बात बिल्कुल करेक्ट है। दूसरी बात जो कह रहा है कि इंडिया दुनिया में पहली कंट्री बनी है जो इस तरह का स्टडी करने के लिए है, द आंसर इज नो। यहाँ पर इंडिया दूसरी कंट्री बनी है, ऑलरेडी यूएसए यहाँ पे हमसे आगे है। तो यूएसए पहली कंट्री थी जिसने के द्वारा स्पेशलाइज्ड एस्ट्रोनॉमी ऑब्जर्वेटरी यहाँ पे करी गई थी, इंडिया यहाँ पे दूसरी देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पर पूछा गया था इनमें से इनकरेक्ट कौन सा है, तो इनकरेक्ट भैया दूसरे वाला है, ऑप्शन नंबर बी टू ओनली। ये सारी डिस्क्रिप्शन मैंने यहाँ पर भी दे रखी है। दोस्तों ये थी आज की डिस्कशन। अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे Telegram channel P W only S official पे जाके इसकी पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो एंड अपनी प्रिपरेशन को और भी बेहतर बना सकते हो। दोस्तों keep working hard, good bye and good luck.